वर्ष दो हजार तेईस के दौरान भारत में दक्षिन पश्चिम मानसून, जून सितंबर, के बाद उत्तरपूर्व मानसून, अक्टूबर दिसंबर, के दौरान भी सामाने ओसत से कम बारिश हुई जिससे खरीफ तथा रभी सीजन में दलहन फसलों का बिजाई छेतर घट देश में करीब 75 प्रतिशत वर्षा दक्षिन पश्चिम मानसून सीजन के दौरान होती है शीतकालीन मानसून भी निराशा जंक रहा लेकिन फिर भी किसानों ने दलहन फसलों की खेती में काफी दिल्चसपी दिखाई इसके फलस्वरूप मसूर एवं मतर का रखबा गत वर्ष से आगे निकल गया लेकिन चना मूंग एवं उड़त का क्षेतर फल पीछे रह गया चना के बिजाई छेतर में ज्यादा गिरावट दर्ज की गई हालाकि भारत में कुल वार्षिक वर्षा में उत्तर पूर्व मानसून का योगदान महेज 11 प्रतिशत रहता है मगर फिर भी रभी कालीन फसलों के लिए इसे अत्यंत महत्वपून माना जाता है देश में 6 वर्षा मानसून से आगे के पूर्व यानी मार्च से मई के दौरान होती है रभी कालीन दलहन फसलों का कुल क्षेतरफल गत वर्ष से करीब 7 प्रतिशत पीछे रह गया देश के 150 प्रमुक बांधों जलाशों में भी पानी का स्तर काफी घट गया है जिससे रभी फसलों की सिंचाई के लिए परियाप्त पानी उपलब्ध नहीं हो रहा है मसूर के क्षेतरफल में 6 प्रतिशत से अधिक का इजाफा हुआ क्योंकि एक तो सरकार ने इसके न्यूंतम समर्थन मूल्य में भारी बड़ोतरी करदी और दूसरे इसकी घरेलू मांग काफी मजबूत बनी हुई है फसल की हालत संतोशनक है और इसकी उपजदर सामाने ओसत से उंची रहने की उम्मीद है इसके फलस्वरूब 2023 से 24 के वर्तमान रभी सीजन में मसूर का घरेलू उतपादन बढ़कर एक नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच जाने का अनुमान है मध्य प्रदेश एवं उत्तर प्रदेश जैसे शीर्ष उतपादक राजियों में मसूर की फसल अच्छी हालत में बताई जा रही है एक अग्रणी विशलेशक फर्म ने चालू रभी सीजन के दोरान भारत में मसूर का कुल उतपादन तेजी से उच्छल कर 17.1 शूने लाक टन के सर्वकालीन सर्वोचिस्तर पर पहुँचने का अनुमान लगाया है जो 2017 से 18 सीजन के रिकॉर्ड उतपादन 16.2 शूने लाक टन से भी करीब 1 लाक टन ज्यादा है रिकॉर्ड उतपादन तथा मजबूत बकाया स्टॉक के बावजूद भारत में मसूर का आयाद जारी रहेगा क्योंकि इसकी खपद ज्यादा होती है लेकिन कनाड़ा एवं उतपादन घटने से भारत में मसूर का आयाद 12.5 शूने लाक टन के आसपास सिमट सकता है जबकि पहले यह 15 से 16 लाक टन तक पहुँचने का अनुमान लगाया जा रहा था Bureau Report Market Times TV